हेलो ट्रेडर्स, आज का जो अपना वीडियो है वो Option Chain के ऊपर है। Option Chain हमारा कंप्लीट हो हो गया है। जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि ये मैं काम कर रहा हूँ, इस पर जैसे ही होगा तो मैं आपके लिए ये कोड अवेलेबल करवा दूँगा। तो हमारा ये Option Chain कंप्लीट हो चुका है। इसमें आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी तीनों का Option Chain आपको मिल जाएगा। अभी आप देख सकते हैं ये लाइव अपडेट हो रहा है कोड में। ये मैंने डिले इसमें एक सेकेंड का डाला हुआ है तो रिफ्रेश रेट वन सेकेंड है। इसमें आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अभी जैसे निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी तीनों में चलेगा। अभी मैं इसको निफ्टी कर दूं तो निफ्टी का डेटा हम ऑलरेडी डाउनलोड कर चुके हैं, इसके लिए ये इंस्टेंट अपडेट कर दे रहा है, नहीं तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा। यहाँ पे मैं दिखाऊं, ये देखिए ये बता रहा है कि एक मिनट लगेगा, लेकिन हमने पहले इसको अपडेट कर दिया है तो ये डायरेक्ट डेटा था हमारे पास डाउनलोड किया हुआ तो टाइम नहीं लगा। ये निफ्टी में चल रहा है अभी। तो इसमें आपको टोटल Call का ओ आई, टोटल Put का O I, total change in O I call और Put का, और टोटल वॉल्यूम दोनों का मिल जाएगा। इसमें आपको सभी ग्रीक्स मिल जाएंगे, delta, theta, vega, gamma, O I मिल जाएगा, चेंज इन ओ आई मिल जाएगा, आई वी मिल जाएगा, ओ एच एल सी मिल रहा है आपको, open high low close, volume मिल रहा है, बीड और आस्क मिल रहा है, और एल टी पी मिल रहा है, और वी वी वेब जो हम एवरेज प्राइस जो बोलते हैं वो भी आपको मिल रहा है। और यहीं से आप इसे चेंज भी कर सकते हैं Nifty fin fin Nifty bank Nifty पे। और सेम आपको Put के भी ये सभी वैल्यूज़ मिल जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका यूज़ कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ। ये एक है अपना क्रिएट फाइल, क्रिएट डॉट जेसन। अगर आप इसे ऑटो लॉगिन ट्रू करते हैं, ट्रू और फॉल्स, ये स्पेलिंग आपको करेक्ट लिखना है और कैपिटल लेटर में लिखना है, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे आपका यूज़र आईडी डाल देना है, यहाँ पे आपका ये मैंने डमी डाला हुआ है अभी, यहाँ पे आपका पासवर्ड डाल देना है और यहाँ पे आपका टी ओ टी पी की डाल देना है। और इसको आप ट्रू कर देंगे तो आपको यहाँ पे मैनुअल ई एन सी टोकन डालने का ज़रूरत नहीं है, ये खुद से ऑटो लॉगिन कर लेगा। और यहाँ पे रिफ्रेश इंटरवल, अभी ये मैंने वन डाला हुआ है तो मतलब एक सेकेंड के इंटरवल पे अपडेट करा है। यहाँ पे आप पाँच, दस, पंद्रह जैसा भी आपको चाहिए वैसा कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और इसको अगर आप फॉल्स रखते हैं मतलब आपको ऑटो लॉगिन नहीं करना है, क्योंकि Zerodha का टर्मिनल, वेब टर्मिनल भी आपको साथ के साथ यूज़ करना है। तो ये जो ई एन सी टोकन है ये इस कोड के बीच आपको डालना है, ये ध्यान रखना है। इसको अगर आप हटा देंगे तो ये एरर दे देगा। तो ये इसका फॉर्मेट प्रॉपर मेंटेन करना है आपको, ये चीज़ का ध्यान रखना है। और टोकन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे Zerodha मैंने लॉगिन किया हुआ है तो यहाँ से आपको ये टोकन मिल जाएगा, ई एन सी टोकन। इसको कंट्रोल ए करके कॉपी कर लेना है और पूरा का पूरा डाल लेना है। और ये एक्सटेंशन आपको कहाँ मिलेगा वो भी मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया, काइट का यूज़ कैसे करना है उसमें। अगर ये आपको नहीं मालूम है तो आप वहाँ से देख लीजिएगा।
बाकी ये आप free of cost option chain use कर सकते हैं। ये मैं अपनी वेबसाइट पे डाल दूंगा अभी ये वीडियो कंप्लीट होने के बाद, जहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और ये कोड आपको मिल जाएगा जिसे आप इजीली सीएमडी से रन कर सकते हैं। और इसके लिए जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरी है, जैसे पांडाज हो गया, काइट कनेक्ट हो गया, तो ये सब आपको डाउनलोड कर लेनी है, ये आपको ध्यान रखना है। और आपको PYTHON आपके सिस्टम में होना कंपलसरी है। तो PYTHON आपके सिस्टम में नहीं है तो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि how to install PYTHON करके, तो वो आप चेक कर सकते हैं। और ये फाइल आप मेरी वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिएगा और ये जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरी है वो डाउनलोड करने के बाद आपके सिस्टम में एज it is run करेगा, जैसा अभी यहाँ पे कर रहा है। अभी ये निफ्टी से हम बैंक निफ्टी चेंज कर देंगे तो ये देखिए बैंक निफ्टी ये चल रहा है। तो और ये कोड आपको, ये मेरी वेबसाइट है Trade tools twenty four dot com, यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अभी ये कंप्लीट होने के बाद मैं यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। जैसा ये हमारा फायर ऑर्डर टूल्स है, काइट ऑर्डर टूल्स है, यहाँ पे आपको वो फाइल भी मिल जाएगा। तो thank you friends, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।